हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Suhail Academy में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आपके सामने एक बहुत ही जबरदस्त वैकेंसी आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आप दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर दोस्तों लग सकते हैं। दोस्तों SSC CPO, जिसे दोस्तों हम लोग सीएपीएफ भी बोलते हैं, उसकी वैकेंसी दोस्तों आपके सामने आ चुकी है। अपने आप में दोस्तों काफी ज्यादा वैकेंसी है, चार हजार एक सौ सतासी वैकेंसी दोस्तों आपके सामने निकल कर आई है, जिसमें दोस्तों दिल्ली पुलिस में एसआई या फिर सीआरपीएफ में एसआई, सीआईएसएफ में एसआई, बीएसएफ में एसआई, मतलब जितने भी आपकी सीएपीएफ के अंतर्गत आपकी जो पोस्ट आती हैं, जैसे दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर, बीएसएफ में सब इंस्पेक्टर लगेंगे, सीआईएसएफ में सब इंस्पेक्टर लगेंगे, आप सीआरपीएफ में सब इंस्पेक्टर लगेंगे, आईटीबीपी में दोस्तों सब इंस्पेक्टर लगेंगे और आप एसएसबी में सब इंस्पेक्टर की दोस्तों पोस्ट पर लगेंगे। दोस्तों बेहतरीन तरीके से संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। कौन कौन दोस्तों इस फॉर्म को भर सकता है, कौन दोस्तों इस फॉर्म को नहीं भर सकता, कितनी दोस्तों आपको तैयारी करनी होगी। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों इसमें आपके एग्जाम में इंग्लिश हो जाती है। अगर कोई बच्चा इंग्लिश में बेहतरीन है तो दोस्तों SSC CPO में आराम से दोस्तों वो सिलेक्शन ले सकता है। दोस्तों SSC CPO में सबसे पहले दोस्तों आपकी टोटल पोस्ट चार हजार एक सौ सतासी पदों पर आपके साथ में दोस्तों ये भर्ती निकल कर आई है, जिसका दोस्तों फॉर्म भरना आपकी बात करते हैं अप्लाई डेट की, तो इसकी अप्लाई डेट चार मार्च दो हज़ार चौबीस से, मतलब दोस्तों आज डेट हो चुकी है आपकी पांच, मतलब कल से दोस्तों इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, जिसकी लास्ट डेट है आपकी दोस्तों अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस, मतलब दोस्तों आपके चौबीस दिन ही आपको इस परीक्षा के लिए, इस फॉर्म को भरने के लिए दोस्तों मिले हैं। ठीक है, एग्जाम डेट की दोस्तों अगर हम लोग बात करते हैं नौ, दस और तेरह मई दो हज़ार चौबीस को दोस्तों इसमें आपका एग्जाम ये कंडक्ट करवाया जाएगा दोस्तों, जो आपका है सर SSC CPO का एग्जाम। ठीक है, अगर हम लोग दोस्तों बात करते हैं कि इसमें कितनी फीस लगेगी, तो जनरल ओबीसी और जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपए, बाकी एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए दोस्तों कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, जीरो रुपए शुल्क लगेगा। कोई भी फीमेल एससी एसटी कैंडिडेट है उनके लिए जीरो रुपए शुल्क लगेगा, बाकी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस दोस्तों सौ रुपए आपको फीस देनी होगी। दोस्तों एज लिमिट की अगर हम लोग बात करते हैं, बीस से लेकर पच्चीस साल तक दोस्तों आपकी एज जनरल वालों की होनी चाहिए। बाकी कोई ओबीसी का कैंडिडेट है तो तीन साल की छूट, या फिर कोई अगर एससी एसटी का कैंडिडेट है तो पांच साल की छूट देखने को मिलेगी। मतलब ओबीसी वाला पच्चीस से लेकर बीस से अट्ठाईस साल तक और आपका एससी एसटी वाला बीस से लेकर तीस साल तक दोस्तों इस फॉर्म को फिल कर पाएगा। एज काउंट की बात करेंगे, एज कब से काउंट होगी, तो एक अगस्त दो हज़ार चौबीस से दोस्तों जो है आपकी एज काउंट यहां पर मांगी गई है। पोस्ट हम लोग बात कर लेते हैं कि सब इंस्पेक्टर में यहाँ पर कौन कौन सी पोस्ट दोस्तों आपको देखने को मिलेंगी, किस किस विभाग में आपको देखने की मिलेंगी। देखिए सबसे पहले तो दिल्ली पुलिस में एसआई मेल या फीमेल हर सभी की दोस्तों वैकेंसी है। उसके बाद दोस्तों बीएसएफ में, फिर आपकी सीआईएसएफ में, सीआरपीएफ में, आईटीबीपी में और आपकी एसएसबी में। दोस्तों लेवल सिक्स की ये वैकेंसी है। और अगर मैं सैलरी की बात करूं तो मानकर चलना मेरे दोस्त पचास हजार रुपए आराम से आपकी सैलरी यहां पर आपको देखने को मिलेगी इन हैंड। ठीक है, स्टार्टिंग की बात कर रहा हूं दोस्तों, पचास हजार के आसपास आपको सैलरी मिलेगी और एक साल बाद दोस्तों ये सैलरी आपको बहुत जबरदस्त तरीके से इंक्रीज में यहां पर देखने को आपको मिलने वाला है। दोस्तों SSC CPO और सीआईपीएफ में, ठीक है, अगर मैं आपसे बात कहूं SSC CPO और CAPF में, दोस्तों यहां पर आपको यह पता होना चाहिए कि आपका एग्जाम का लेवल कैसा आता है। अब कुछ नए बच्चे होंगे जो सीपीओ के लिए इंटरेस्टेड होंगे, वो चाहेंगे कि मैं भी सीपीओ में जो है अप्लाई करूं। तो सीपीओ के लिए हमें क्या पढ़ना है, कैसे पेपर आते हैं, ये कैसे पता लगेगा? दोस्तों SSC CPO के लिए दोस्तों एक बहुत जबरदस्त दोस्तों बुक आती है जो दोस्तों आपकी है ओसवाल बुक्स, ठीक है। ओसवाल बुक्स आपको ये देखने को मिलेगी SSC CPO के लिए। यहां पर दिख रहा होगा एसएससी सीएपीएफ और सीपीओ, ठीक है। सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स दोस्तों इसकी फुल फॉर्म होती है सीएपीएफ की, जिसके अंतर्गत आपकी सीआईएसएफ है, एसएसबी, आईटीबीपी, बीएसएफ, दिल्ली पुलिस और आपकी जो आपकी आ जाती है सीआरपीएफ, ठीक है। उसकी दोस्तों इसमें आपकी सॉल्ड पेपर है जिसमें 15 सॉल्ड पेपर है। पेपर फर्स्ट की दोस्तों आपकी ये बुक है। पेपर फर्स्ट मतलब दोस्तों ये सीवीटी फर्स्ट, ठीक है। ये जो सीवीटी फर्स्ट लिखा है दोस्तों, इसकी ये बुक आपको देखने को मिलेगी जिसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर सभी कुछ दोस्तों इस बुक में आपको देखने को मिलेंगे और बहुत ही शानदार, बहुत ही जबरदस्त पेज वगैरह क्वालिटी इसकी। और इसमें दोस्तों आपको जितना भी जो भी पूरा एडवर्टीजमेंट होता है, ठीक है, पूरा जितना इसका मतलब एक तरीके से नोटिफिकेशन है, वो पूरी नोटिफिकेशन दोस्तों आपको इस बुक में देखने को मिलेगी। कहां से कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी इस बुक में दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे कि पॉलिटी से कितने क्वेश्चन, रीजनिंग से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए, वो सब कुछ दोस्तों यहां पर देखने को मिलेगा। फिजिकल क्या है, क्या क्या कौन भर सकता है, कौन नहीं भर सकता है, एक तरीके से पूरी नोटिफिकेशन आपको इस बुक में भी देखने को मिलेगी आपको कंटेंट के साथ में। तो इस बुक को दोस्तों जितने बच्चे सीपीओ की तैयारी करें इस बुक को दोस्तों जरूर परचेस करें। लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जाकर इस बुक को दोस्तों जरूर चेकआउट करें और इसको परचेस कर लें, ठीक है। ओसवाल बुक्स आपको दोस्तों ये देखने को मिलेगी मार्केट में, ठीक है। तो आगे दोस्तों बात करते हैं कि हमारा सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों इसमें क्या है। तो सिलेक्शन की प्रोसेस की बात करता हूं, सबसे पहले सीबीटी वन होगा, उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट एंड उसके बाद मेजरमेंट टेस्ट हो जाएगा। यहाँ पर फिजिकल रनिंग वगैरह दोस्तों आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद दोस्तों सीबीटी टू होगा, उसके बाद दोस्तों मेडिकल होगा। मतलब सबसे पहले आपका सीबीटी फर्स्ट, ठीक है। इसमें एक चीज और याद रखना, अगर आप लोग दिल्ली पुलिस एसआई के लिए अप्लाई करेंगे तो ग्रेजुएशन के साथ साथ आपको यहाँ दोस्तों डीएल की आवश्यकता होगी। बाकी सीएपीएफ, एसएसबी, सीआईआरपीएफ, सी आपकी सीआईएसएफ, आईटीबीपी, इन सब के लिए ग्रेजुएशन चल जाएगी। लेकिन दिल्ली पुलिस के लिए दोस्तों डीएल यहाँ पर मांगा जाता है और बच्चे बाहर भी हो जाते हैं जिसके पास डीएल नहीं होता है। तो दिल्ली पुलिस के लिए डीएल आपका कंपलसरी है। बाकी अदर सीपीएफ में जो आपकी पोस्ट आती है उनके लिए ग्रेजुएशन चल जाएगी, ठीक है। सीबीटी फर्स्ट की दोस्तों हम लोग बात करते हैं। सीबीटी फर्स्ट में आपसे क्या पूछा जाता है दोस्तों, मैथ्स के 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रीजनिंग के 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंग्लिश के दोस्तों 50 क्वेश्चन और आपके जीके जीएस के दोस्तों 50 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। ओवरऑल देखूं तो दोस्तों 200 क्वेश्चन आपसे यहां पर पूछे जाएंगे सीबीटी फर्स्ट में। 200 नंबर की परीक्षा होगी, 120 मिनट या फिर आपको 2 घंटे का दोस्तों यहां पर आपको समय मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग 0.25 नंबर की दोस्तों आपको यहां पर नेगेटिव मार्किंग सीबीटी फर्स्ट में देखने को मिलेगी। यहां पर दोस्तों कट ऑफ लगेगी एक, उसके बाद दोस्तों आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। फिजिकल के साथ आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट भी हो जाएगा, हाइट वाइट सब आपकी नपेगी, लॉन्ग जंप हाई जंप। दोस्तों पूरी फिजिकल के ऊपर अगर मैं आपसे कहूं ठीक है। फिजिकल के ऊपर दोस्तों पूरी एक वीडियो मैंने आपको सेपरेट दे रखी है, लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, कमेंट बॉक्स में पिन कर दे रहा हूं, उस वीडियो को जाकर देख लेना। फिजिकल की दोस्तों पूरी जानकारी उस एक वीडियो में आपको मिलेगी, क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पर ही मैं फिजिकल के बारे में बताऊंगा वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो फिजिकल के लिए दोस्तों जो बच्चे इंटरेस्टेड हों फिजिकल देखने के लिए, वो दोस्तों कॉमेंट बॉक्स में लिंक पिन करी है मैंने, उस वीडियो को जाकर देख लें। फिजिकल दोस्तों वहां से आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। देखिए सीबीटी फर्स्ट आपका क्लियर हुआ, उसके बाद आपका फिजिकल, फिजिकल जब क्लियर हुआ उसके बाद सीबीटी टू के लिए दोस्तों आप लोग जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों इंग्लिश आपसे पूछी जाएगी, जिसके दोस्तों 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर की परीक्षा होगी, 2 घंटे का समय मिलेगा, 0.2 की निगेटिव मार्किंग आपको देखने को मिलेगी, 0.25। इंग्लिश में दोस्तों लैंग्वेज आपकी होगी, बाकी कॉम्प्रीहेंशन। तो इंग्लिश आपके लिए सीपीओ के लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो सीपीओ के लिए दोस्तों इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या बताया मैंने, सबसे पहले CBC first, math, reasoning, English, GK, GS. CBT first की मेरिट लगी, उसके बाद आप जाएंगे फिजिकल में, फिजिकल से पास होंगे, फिजिकल के बाद मेरिट लगेगी, उसके बाद जाएंगे सीबीटी टू में, ठीक है। सीबीटी टू में पास होने के बाद दोस्तों सीधा फिर आपका क्या होगा, मेडिकल, और उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। तो दोस्तों पूरा आपका नोटिफिकेशन था सर SSC CPO या फिर आपका सीएपीएफ का, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो थी पूरी आपकी SSC CPO और सीएपीएफ के ऊपर। सैलरी मैंने आपको बता ही दी दोस्तों कितनी मिलेगी, और एज लिमिट मैंने आपको बताई, एग्जाम डेट मैंने आपको बताई, अप्लाई डेट मैंने आपको बता दिया। दिल्ली पुलिस में अगर आपको जाना है तो ग्रेजुएशन के साथ में डीएल आपका होना चाहिए, सीएपीएफ में अदर में जाना है तो ग्रेजुएशन आपकी काम कर जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये पूरा नोटिफिकेशन था आपका दिल्ली पुलिस में एसआई बनने का, और आपके सीएपीएफ में, एसएसबी में, आईटीबीपी में, एसएसएफ में, ठीक है, आपका जो है बीएसएफ में दोस्तों, इन सब में जाने के लिए आपके पास बहुत ज़बरदस्त दोस्तों मौका है। सैलरी बहुत अच्छी है। अगर आप इसके अंदर दोस्तों आते हैं एज लिमिट के अंतर्गत तो दोस्तों आप इस फॉर्म को जरूर फिल करना। सौ रुपये आपकी फीस है, बाकी एस सी, एस टी और फीमेल की दोस्तों कोई भी शुल्क यहाँ पर नहीं लगेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आप सब लोगों को बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो दोस्तों एक लाइक जरूर कर देंगे। चैनल पर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।